झट से बहुत कुछ सीखना है। टीआरएस क्लिप्स हिंदी को सब्सक्राइब कीजिए। हम आपको जानने की कोशिश कर आपके दिल को जानने की कोशिश कर रहे हैं।
हम्म।
आ, मैं मानता हूँ कि अगर किसी ने भी लाइफ में मुश्किलें देखी है ना उन मुश्किलों की वजह से आपकी पर्सनालिटी बदल जाती है।
हम्म।
अगर डर का सामना किया हिम्मत के साथ तो आप बदल जाते हो कहीं।
हाँ। <laughs> डर के आगे जीत है।
Exactly जीत है।
यस।
तो आ, ये है हमारा डर से जीत तक राउंड।
हम्म हम्म।
मैं आपके दिल को जानने की कोशिश करूँगा। आ, तीन स्पेसिफिक सवाल है आपके लिए ठीक है? तो आप रेडी हो हमारे राउंड के लिए?
हम्म हम्म हम्म। Ready, I am ready.
Okay ये थोड़े से स्पेसिफिक सवाल है।
हम्म।
अगर कोई स्टोरी अटैच है वो स्टोरी भी सुनाइए हमें कि क्या हुआ था ठीक है?
ठीक ठीक है।
तो जब हम कॉम्बैट स्पोर्ट्स की बातें करते हैं boxing wrestling martial arts आपको एक दूसरे इंसान का सामना करना पड़ता है ठीक है?
हम्म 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 हम्म।
मैंने बचपन में जूडो किया था और जूडो की फाइट से पहले आप अपने ओपोनेंट को देखते हो ठीक है?
हम्म। हम्म हम्म।
और बचपन में कुछ बदल जाता है आप में जब आप कॉम्बैट स्पोर्ट्स करने जाते हो।
हम्म। हम्म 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 समझ गया।
आप आप जानते हो कि मैं क्या बोल रहा हूँ। तो कॉम्बैट स्पोर्ट्स में हर फाइट के पहले एक मोमेंट होती है जहाँ आप अपने अपोनेंट को स्कैन करते हो थोड़ा सा करेक्ट?
हम्म हम्म हम्म।
थोड़ा सा तो आप देखते हो कि कौन है अपोनेंट।
राइट।
रिंग एंटर करने से जस्ट पहले या जस्ट रिंग एंटर करने के बाद फाइट के पहले।
हम्म हम्म।
तो कोई ऐसी अपोनेंट थी जिनको देखकर तो आपको थोड़ा सा दिल में डर लगा?
हम्म।
और अगर हाँ तो उस डर को आपने एक जीत में कैसे बदला?
हम्म। ऑब्वियसली हम लोग अ, जब शुरू शुरू में अ, अ, ये स्मार्ट वगैरह अ, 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 क्या बोलेगा what to से डेवलप नहीं हो रहा ना पहले तो ये रिकॉर्डिंग वगैरह हो कैमरा वगैरह हम लोग अब इवन दो मेरा फ़ोन फ़ोन तक भी हमारा पास नहीं है कुछ रिकॉर्ड करने के लिए एनालाइज करने के लिए। और फिर ऑब्वियसली जब हम लोग का फिक्चर आ गया बाउट का ड्रॉ आ गया मतलब और उसके बाद मैं आज चाइना के साथ शुरू शुरू से चाइना टीम बहुत स्ट्रांग हो जाता है।
जी। जी।
अ, फिर चाइना मैं सबसे पहले एवरी कंपटीशन जो खेल रही हूँ स्ट्रॉन्ग ओपिनियन से मुझे फाइट हो जाता है टक्कर हो जाता है मतलब।
जी। जी जी।
और मुझे फिर अंदर में मुझे भी चाइना चाइना में कैसे फाइट करूँ अंदर में डर हो जाता है कि लेकिन मैं एक बार उसका ट्रेनिंग हो देख के थोड़ा मतलब एनालाइज करना चाहती हूँ। मतलब देख दिया तो फिर पता चल जाएगा करके।
क्योंकि बॉक्सिंग दिमाग का भी खेल होता है।
हाँ।
कि अपोनेंट क्या कर रहा है।
ज़रूर ज़रूर बॉक्सिंग बॉक्सिंग भी दिमाग का गेम है। आप दिमाग नहीं है तो फिर कभी जीत नहीं पाएगा। आ, आपका ही एनर्जी आपका स्पीड में जीत तो जाएगा लेकिन तुम्हारा गेम में इतना वो नहीं होगा क्योंकि आ, आ, कोई गेम है आ, आ, इतना खराब खेलने से भी जीत जाता है स्मार्ट नहीं नहीं खेला।
जी। हम्म।
इतना लो स्टैंडर्ड मतलब हाई स्टैंडर्ड लो स्टैंडर्ड होता है।
जी जी जी।
इसमें डूंग डांग डूंग डांग डूंग डांग स्मार्टली खेल लिया। हम लोग भी आ, खुद पता चला है ये तो बुल फाइट है फिर भी जीत गया। मतलब बुल फाइट में तो टक्कर मार टक्कर मार दिया फिर हाँ कुछ भी हो के फिर जीत गया।
मतलब कुछ भी हो रहा है।
तो वेरी स्मार्ट और क्लेवर वो लोग तो मार भी नहीं खाना है। डिफेंस फिर डिफेंस करके काउंटर करना अटैक करना पॉइंट लेना है। बहुत स्मार्टली अच्छा बहुत फाइट लोग है बहुत अच्छा अच्छा खेला। हम लोग भी बहुत सारे सीखने सीखने मिला।
जी।
मैं भी वही मतलब वही लेके आया। डर लगा लेकिन मुझे एक बार फाइट दे के शेडो बॉक्सिंग किया हो और पैडिंग मारा हो वो देख लिया तो और ओपोनेंट को ऑर्थोडॉक्स है क्या और साउथ पोल है क्या उसका अकॉर्डिंगली मुझे पता चल गया तो फिर रिंग में कैसे हैंडल करना।
हम्म।
हाँ फ़र्स्ट राउंड में थोड़ा दिक्कत होता है।
हम्म।
फ़र्स्ट राउंड में कैच करना उसका स्ट्रेटजी उसका गेम
मतलब आप बॉक्सिंग भी कर रहे हो और साथ में दिमाग भी यूज़ कर रहे हो कि ओपोनेंट क्या कर रहा है और फिर उसको काउंटर कर रहे हो उसके थ्रू।
यस हाँ उसका उसका मूव उसका स्टेप उसका पंच ये सारे आ, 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 पता होना चाहिए ओके फ़र्स्ट राउंड में हम लाइटली तो नहीं लेगा very careful alert alert all the time होना है मतलब एवरी राउंड में।
ओके।
तो हम लोग कितना स्मार्ट होना है कि फ़ैन मुझे तो मारने के लिए आ, आ, जा रहा था लेकिन नहीं मारा तो फिर क्या पंच आया?
हम्म। हम्म।
फिर पॉइंट ओके ये पंच में जब मैं अटैक करने के लिए जा रही हूँ और ये पंच ज़रूर ये छोड़ता है लेफ़्ट और राइट और कोई भी पंच छोड़ा तो फिर उसका हिसाब से उसके हिसाब से मैं ब्लॉक करके फिर मारना और नहीं तो डिफेंस करके फिर मारना ये सारे स्ट्रेटजी बनाना बनाना है।
हम्म। जी। हम्म। मत, मतलब अगर डर फील हो रहा है तो स्ट्रैटेजी यूज़ करो।
आ <laughs>
तो चाइना के अगेंस्ट जब आप खेल रहे थे डर फील हुआ था पर दिमाग यूज़ किया।
चाहे हाँ डर फील हुआ था दिमाग यूज़ किया।
ओके।
थोड़ा सा चाइना में तो होस्ट टीम मोस्टली जो भी वर्ल्ड चैम्पियनशिप हो रहा है होस्ट टीम के साथ पहली बार टक्कर हो जाता है। फिर होस्ट टीम में ले फाइट होने से कभी कभी डर पक्का हो जाता है एवरी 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 बॉक्सर क्योंकि उन लोगों का होस्ट लोगों को रेफरी जजेस को थोड़ा साइड फीलिंग होता है।
जी जी जी। अवे टीम होम टीम वो।
हाँ हाँ थोड़ा मैनिपुलेट भी हो जाता है कभी कभी क्योंकि फाइनल तो पक्का ही पक्का करना है।
हम्म।
पक्का ही जो अ, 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 हारने से भी एक पॉइंट में जिताना ही जिताना है।
हम्म।
ऐसे मैनिपुलेट बहुत होता है बॉक्सिंग में दूसरा गेम मुझे पता नहीं लेकिन आ, मेरा ज़िंदगी में तो आ, आ, जो भी हुआ है अच्छा के लिए हुआ और मैनिपुलेट कभी करने ने वन साइडेड वन साइडेड मारो पीटो बस खत्म खल्ला फिर मैनिपुलेट कभी नहीं होता है।
हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ।
All all the match is you know fair only तो अनफेयर कभी नहीं हुआ।
हम्म okay. ओके तो बेसिकली आप ये कह रहे हो कि जब आपको डर लगा वो चाइनीज़ अपोनेंट से तब आपने दिमाग को यूज़ किया तब करेक्ट?
हम्म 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 हम्म
कोई अपोनेंट का नाम याद है आपको?
नाम तो नहीं है बहुत देर सारा है मुझे अ, अभी तक <laughs> मतलब याद नहीं।
<laughs> ओके ओके ठीक है।
I can not
No but China as a country tough opponents थे। ओके ठीक है।
yes yes
okay अगला सवाल। अकॉर्डिंग टू you आपकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी जीत क्या है?
मेरा सबसे हम्म, ये मेरा ज़िंदगी में तो of course champ world champion back to back और इवन ये भी अलग है और माँ बनने के बाद जो जीत किया ना वो भी अ, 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 बहुत अलग है।
हम्म ओके।
क्योंकि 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 मतलब कभी कोई लोग दिमाग you know mentally उन लोगों का अ, क्या माइंडसेट उन लोगों का माइंडसेट ही कमबैक नहीं कर पाएगी।
जी। हम्म।
शादी के बाद तो कमबैक मुश्किल से वो भी बोला है वो भी शादी के बाद तो कमबैक करेगी लेकिन मेडल नहीं आ पाएगी।
जी जी जी।
ये भी अलग चैलेंजेस में चैलेंजिंग है मेरा लाइफ में कमबैक करके प्रूव कर दिया। और और माँ बनने के बाद तो फिर मैं आ, आ, कितना गैप हो गया है। और ओनली थ्री फोर मंथ्स में ट्रेनिंग करके कमबैक करके और मेडल गोल्ड जीतना वो वो भी वर्ल्ड चैम्पियनशिप में। ये कभी पीपल माइंडसेट में कभी आ, आ, सोचा नहीं कि जीत फिर दोबारा जीत के जीतेगा।
जी ओके। इस इसे भी इसे भी ब्रेक डाउन करेंगे क्योंकि इसके रिलेटेड बहुत सारे सवाल हैं मेरे।
लेकिन सारे ठीक। अच्छा।
We can talk about pregnancy and all that in detail but ठीक है।
okay ठीक है।
सॉरी मैं आपको कट कर रहा हूँ।
नहीं नहीं नहीं।
ये बस ये एक शॉर्टर राउंड है इसलिए।
ठीक।
ठीक है? ओके अगला सवाल।
क्योंकि अगला साल प्रेगनेंसी रिलेटेड भी है।
हाँ। <laughs>
<laughs> ठीक है। प्रेगनेंसी ज़िंदगी का एक बहुत ज़रूरी फ़ेज़ होता है किसी भी फैमिली के लिए।
हम्म। किसी एवरी वुमेन
बहुत सारी लड़कियों को प्री प्रेगनेंसी फियर्स होते हैं, मतलब जब प्रेग्नेंट है प्री लेबर फियर्स होते हैं कि क्या होगा ये वो।
हम्म। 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 हम्म हम्म।
बहुत सारों को पोस्ट प्रेगनेंसी फियर्स होते हैं, डर लगता है कि बच्चे के बॉर्न होने के बाद क्या होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
आ, आपके प्री प्रेगनेंसी फियर्स और पोस्ट प्रेगनेंसी फियर्स के बारे में थोड़ा बताइए।
प्री प्रेगनेंसी में पोस्ट प्रेगनेंसी में मेरा मुझे तो कुछ फ़र्क नहीं है।
सेम बॉडी भी
सेम बॉडी भी।
क्यों? गॉड।
भगवान को कॉल करके पूछना पड़ेगा।
<laughs>
<laughs> यही है मेरा अ, अलग अ, भगवान ने मेरे को यू नो सॉरी भगवान ने ब्लेस किया है। और जी मतलब जीन मेरा जीन पता नहीं अ, अलग से वो है। सारे सब कुछ अलग है सोच अलग है दिमाग अलग है और अ, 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 क्या क्या बोलूँ जो एक्स्ट्रा सारे मुझे कुछ भी सारे दुनिया भगवान ने बनाया सब कुछ आग ये हाथ पैर सब कुछ बनाया लेकिन मेरा मेरे से कुछ अलग दिया हो लग रहा है मुझे पता नहीं।
मतलब आपकी बॉडी थोड़ी अलग है, आप कह रहे हो कि आपकी रिकवरी फास्ट हो गई,
वेरी फास्ट होता है और फ्लेक्सिबिलिटी वाइज में भी जब जो शादी से पहले और शादी के बाद माँ बनने के बाद वो फ्लेक्सिबिलिटी सेम टू सेम है।
Strength also।
Strength also it's not like after after you know post मतलब बच्चा होने के बाद वो स्ट्रेंथ भी सेम है। जो बच्चे लोग सेवनटीन एटीन मेरे साथ कॉम्पीट कर रहा है उसमें कॉम्पीट नहीं कर पाया। पावर होने से इवन दो इंडोरेंस होने से भी वो बीट ही नहीं कर पाया।
हम्म, ओके,
अभी भी मतलब कि अ, अभी almost I am forty I mean चालीस हो चालीस है क्या? गलत?
हाँ, या या करेक्ट,
फोर्टी हाँ फोर्टी होने वाली हूँ। अभी भी मेरा स्ट्रेंथ है सेम टू सेम और मेरा स्पीड तो और बढ़ते जा रहा है मेरा हाँ पहले जो स्पीड था ऑफ कोर्स हम इतना एक्सपीरियंस नहीं है कैसे स्पीड लाना है पंच में स्पीड कैसे अ, वो करना है।
बढ़ते जा रहे हैं।
वो इतना नॉलेज नहीं है और एक्सपीरियंस नहीं है फिर इतना नहीं कर पाया शुरू शुरू में। लेकिन जब मैं आफ्टर पोस्ट मेरा बच्चा होने के बाद मेरा स्पीड ही बढ़ते जा रहा है बढ़ते जा रहा है। Then I also so shock मुझे भी ऐसे क्या हो गया हूँ मैं?
हाँ हाँ,
<laughs> समटाइम मुझे भी खुद को विश्वास नहीं हो पा रही हूँ।
तो God is so kind, God is so kind, God is you know so so good for me.
Hmm.
बहुत मेरे लिए बहुत मैं अ, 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 मुझे अ, कभी ये हंगर भी ख़त्म नहीं हो रहा है कि मेरा स्पीड अच्छे चल रहा है, बहुत मतलब और बढ़ते जा रहा है और इवन एनर्जी इंडोरेंस सब कुछ जा रहा है। अ, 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 मैं क्यों रिटायरमेंट ले लूँ, ये कभी ये ऐसे सोचता है।
Hmm.
लेकिन पता नहीं boxing में क्या हो गया है, एज लिमिट लिमिट रखे मैं ज़बरदस्ती वो रिटायरमेंट करना पड़ेगा।
Because I love boxing, I love boxing, I love <laughs> ये एक कहानी है।
Yes. हाँ ये कहानी है।
मतलब आपने अपने कोच को बोला था ये ना कि उन्होंने पूछा कि पाँच रीजन दो मुझे कि आपको बॉक्सर क्यों बनना है, तो आपने कहा I love boxing, I love boxing, I love.
हाँ ऑफ कोर्स हाँ। <laughs> I'm fighter. I'm fighter. I have to box. I have, you know, I love boxing. तो boxing में यही ज़िंदगी मतलब कैरियर में शुरुआत किया। ऑफ कोर्स इस वजह से मैंने सब कुछ अ, मिला और प्यार सम्मान और सपोर्ट फिर फाइट करते रहूँगे।
Okay okay, एक अगला सवाल है, ये हिम्मत से रिलेटेड सवाल है, ठीक है?
<laughs> हाँ। हाँ।
अपने बच्चों को आपने हिम्मत के बारे में क्या सिखाया है?
हिम्मत के बारे में बहुत सारे मैंने सिखाया सिखाया मैं मैं तुम्हारा मत मम्मी तो पावरफुल मॉम है और मेरे जैसे आप लोग बनना है और
<laughs> वो उन्हें पता है ना आपके करियर
अभी पता चल अभी पता अभी पता जस्ट रिसेंट अभी ज़्यादा साल नहीं है। वो पहले तो वो कि जैसे बच्चा जो कुछ इनोसेंट है ना ऐसे टाइप रहा क्योंकि आ, मुझे लग मुझे मुझे लगा पता नहीं आ, दूसरा बच्चे लोग तो मैच्योरिटी जल्दी हो जाता है, कोई बच्चे लोग मैच्योरिटी में आ, कम हो जाए और
जी जी। जैसे मैं।
ऐसे कुछ नहीं।
<laughs>
कोई बच्चे लोग बहुत ज़्यादा और ज़्यादा मैच्योरिटी हो जाता है, फिर उन लोगों का दिमाग और ज़्यादा फिर अच्छा अच्छा भी नहीं है।
जी जी जी। मतलब वो inner child should be alive.
और मुझे हाँ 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 उसका एज का अकॉर्डिंगली ना, तो कोई बच्चा लोग पाँच साल में सब कुछ जानता है, क्या सीखने का ज़रूरी नहीं है, ये भी गलत है मुझे लगा।
जी जी जी। हम्म।
लेकिन अ, अ, जो भी भगवान ने दे दिया दे दिया, बाद में आगे अच्छा ये वाला कैरी ऑन करेगा जब लंबा अ, मतलब फ्यूचर में ना, जब एडल्ट हो जाए, टीनेज हो, एडल्ट हो जाए, फिर अच्छा हो जाएगा। वो कभी अ, अ, ये अच्छा लोग बच्चे लोग कभी आगे में अच्छा नहीं बन पाया, ऐसे भी उल्टा भी होता है और अच्छा करेगा तो बहुत बड़ी बात है ना।
जी। जी। हम्म।
फिर मेरा बच्चा लोग तो अभी एक दो साल ही उन लोग They know about me mummy मेरे मेरे को चैम्पियन है और this and that the value of me ना। अ, अ, सिर्फ एक दो साल में ही पता चला। लेकिन मैंने अ, अभी ये पता चल चला तो मैंने और मैं बात समझाया बताया मम्मी पावरफुल है मेरे जैसे आप भी बनना है और जो भी आप काम क्या एजुकेशन में भी आप एजुकेशन जो कर रहा है नो आपको हार्ड वर्क नहीं करेगा। Hard work means in the sense study नहीं करेगा और लंबा तक नहीं बैठेगा पढ़ाई नहीं करेगा तो फिर कुछ अ, अ, कुछ कोई नहीं कुछ फ़ायदा नहीं है।
जी।
तुम्हारा रिजल्ट में ही पता चल जाएगा कि कितना मार्क्स आया कितना मार्क्स नहीं आया।
हम्म।
तो फिर ये ट्रेनिंग में भी ऐसे होता है आप जब तक लम ट्रे, ट्रेनिंग में थोड़ा डिफरेंस है फिजिक्स स्पोर्ट्स में। अ, जब ट्रेनिंग किया एक घंटा दो घंटा मॉर्निंग में किया और सिर्फ जान लगा के ट्रेनिंग किया दिमाग में क्यों इस्तेमाल नहीं किया स्मार्ट नहीं है तो फिर कुछ फ़ायदा नहीं है।
हम्म।
स्मार्ट स्मार्टली ट्रेन करना पड़ता और अपना वीकनेस को कैसे इम्प्रूव करना और अपना जो पहले स्ट्रॉन्ग पॉइंट मतलब कोई भी पंचेस हो फुटवर्क हो कैसी कैरी ऑन करना ये बहुत दिमाग बहुत स्मार्टली ट्रेनिंग करना अननेसेसरी वेस्ट वेस्टिंग एनर्जी ना तो नहीं करना।
हम्म।
और एनर्जी स्टोर भी करना है और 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 ट्रेनिंग भी एनर्जी भी रखना है। और ट्रेनिंग जब टू आवर्स को थकान भी नहीं होना है तो ऐसे टाइप का ट्रेनिंग करना पड़ेगा।
जी। यहाँ यहाँ भी आप दिमाग को हाईलाइट कर रहे हो, मतलब अपने बच्चों को भी जब हिम्मत के बारे में आप सिखा रहे हो, आप एक्चुअली स्ट्रैटेजी को हाईलाइट कर रहे हो कि स्ट्रैटेजी होनी चाहिए लाइफ।
हम्म। हाँ। हाँ हाँ। स्ट्रेटजी दोनों दो दोनों बहुत ज़रूरी है।
ओके दोस्तों, ऐसे ही बहुत सारे वीडियोस आपको मिलेंगे ये वाली प्लेलिस्ट में। सब्सक्राइब कीजिए और प्लेलिस्ट देखिए, सीखते रहिए, ग्रो करते रहिए। Happiness through curiosity on the Ranveer show.